हाल ही में मध्य प्रदेश में नगरीय निकाय और त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव संपन्न हुए हैं। मध्य प्रदेश में हुए इन चुनावों के परिणाम सभी राजनीतिक पार्टियों के लिए अहम हैं। आज हम इसी मुद्दे पर आपसे विस्तार से बात करेंगे कि मध्य प्रदेश में हुए नगरीय निकाय चुनाव और पंचायत चुनाव के परिणामों से किस पार्टी को क्या फायदा और नुकसान होने वाला है। नमस्कार साथियों, मैं BRAJMOHAN MOURYA और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। नवंबर दिसंबर 2023 तक मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, इसीलिए अभी हाल ही में हुए पंचायत चुनाव और नगरीय निकाय चुनाव में सभी राजनीतिक दलों ने अपनी एड़ी चोटी का दम लगा दिया है। नगरीय निकाय के तीन सौ सैंतालीस पदों के लिए हुआ चुनाव। जी हाँ साथियों, आपको बता दें नगर निगम में महापौर पद के लिए प्रत्यक्ष रूप से चुनाव हुआ है, जबकि नगरपालिका व नगर परिषद के अध्यक्ष का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से, यानी कि सीधे शब्दों में समझें तो जो चुनाव हुए हैं, जीते हुए पार्षदों के चुनाव से अध्यक्ष पद का चुनाव होगा, जिसमें 16 नगर निगम के महापौर, 255 नगर परिषद व 76 नगर पालिका अध्यक्ष के लिए चुनाव हुए हैं। यहाँ पर एक बात और समझना जरूरी है कि नगर निगम, नगर पालिका व नगर परिषद के कुल तीन सौ सैंतालीस पार्षद पदों के अलावा 16 नगर निगम के महापौर पद के लिए भी चुनाव हुए हैं। किस दल के पाले में कितने अध्यक्ष, महापौर और पार्षद? जी हाँ साथियों, कुल 16 नगर निगम में महापौर पद पर 9 पर बीजेपी, 5 में कांग्रेस और 1 पर आम आदमी पार्टी ने भी खाता खोल दिया है। इसके अलावा एक नगर निगम महापौर पद पर निर्दलीय उम्मीदवार ने जीत हासिल की है। इसी तरह कुल 76 नगर पालिका में हुए अध्यक्ष पदों के चुनाव में जो पार्षद चुने गए हैं, उन पार्षदों की संख्या के बहुमत के आंकड़े पर नज़र डालें तो साथियों, मैं यहाँ पर बहुमत की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जो नगरपालिका और नगर परिषद के चुनाव हैं वो अप्रत्यक्ष रूप से हुए हैं, यानी कि जीते हुए पार्षद ही अपने अध्यक्ष को चुनेंगे। बीजेपी को 50, कांग्रेस को 11 नगर पालिकाओं में बहुमत मिला है। शेष 15 नगर पालिकाओं में भी बीजेपी के पार्षदों की संख्या ज़्यादा है, इसलिए वहां पर भी बीजेपी अपने अध्यक्ष बनाने में पूरी कोशिश करेगी। अब बात करते हैं नगर परिषदों की, तो आपको बता दें कुल 255 नगर परिषदों में एक सौ पिचासी में बीजेपी को, 24 में कांग्रेस को बहुमत मिला है एवं शेष बचे 46 नगर परिषदों में भी बीजेपी के ही पार्षद ज़्यादा हैं, इसलिए इन पर भी बीजेपी अपना कब्जा जमाने में कामयाब हो जाएगी, कैसे भी करके, चाहे जोड़ तोड़ करनी हो या और कोई बात हो।
अब बात करते हैं कि नगरीय निकाय चुनाव के अलावा मध्य प्रदेश के सभी जिलों में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव भी हुए हैं। इन चुनावों की चर्चा इस विषय पर इस वीडियो में करना इसलिए ज़रूरी नहीं है क्योंकि अधिकतर जो पंचायत चुनाव होते हैं, सभी पंचायत चुनाव, चाहे जिला पंचायत सदस्य का चुनाव हो, जनपद सदस्य का चुनाव हो, सरपंच के चुनाव हो, ये स्वतंत्र होते हैं। इसमें पार्टी के सिंबल पर चुनाव नहीं होता है। तो जाहिर सी बात है जो जीतने के बाद जितने भी जनप्रतिनिधि होते हैं वो अधिकतर सत्ता पक्ष की ओर ही झुकाव रहता है। साथियों, यहाँ पर त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में जीते हुए जनप्रतिनिधि किस पार्टी के हैं, इसलिए यहाँ पर ये मायने नहीं रखते हैं। साथियों, अब बात करते हैं कि जो निकाय चुनाव के परिणाम आए हैं, इन परिणामों पर अगर नज़र डालें तो किस दल को फायदा है और किस दल को नुकसान। तो साथियों, आपको बता दें, वैसे तो चुनाव परिणामों के बाद बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टियों के ही नेता और कार्यकर्ता जश्न में डूबे हैं, लेकिन इस बात पर भी जरूर विमर्श होना चाहिए कि आने वाले 2023 के चुनावों तक किस पार्टी का जश्न बरकरार रहता है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं का जश्न मनाने का आधार 16 में से 5 नगर निगमों के महापौर पद पर कब्जा करना है, क्योंकि पिछले चुनाव में कांग्रेस के पास एक भी नगर निगम नहीं थी। तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने अधिकतर नगर पालिका और नगर परिषदों में बहुमत से कब्जा किया हुआ है। आम आदमी पार्टी ने भी एक महापौर पद जीतकर मध्य प्रदेश में अपना खाता खोल लिया है। चंबल और ग्वालियर संभाग में तो कांग्रेस ने बीजेपी की हालत बहुत ही खराब कर दी। नरेंद्र सिंह तोमर, ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसे केंद्रीय मंत्रियों के गणों में भी बीजेपी अपनी साख नहीं बचा पाई। बहुजन समाज पार्टी के कुछ पार्षद नगर निगम मुरैना में बने हैं। चंबल संभाग में मजबूती से पकड़ बनाए जाने वाली बहुजन समाज पार्टी की हालत लगातार बद से बदतर होती जा रही है। होने वाले 2023 के विधानसभा चुनावों तक अगर बीएसपी के आला कमान कोई ठोस रणनीति नहीं बनाते हैं तो बसपा के वोट बैंक का कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की ओर खिसकना पूरी तरह से संभव है। यह भी मान सकते हैं कि कांग्रेस को अगर दलित वोट मिलते हैं, जो कि अभी बसपा के बेस वोटर है, तो कांग्रेस को इसका फायदा जरूर मिल सकता है। क्या बसपा अपनी रणनीति बदलकर अपने वोट बांधे रख पाएगी या कांग्रेस का साथ देंगे दलित? बीजेपी के आगे कोई नहीं टिक पाएगा। जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आते जाएंगे, तस्वीर भी साफ होती जाएगी। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है, अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं ब्रजमोहन, JANHIT AWAZ से नमस्कार।